नमः शिवाय, जय श्री महाकाल, हर हर महादेव। दोस्तों, हमारे जीवन में जितनी सारी बाधाएं और परेशानियां वर्तमान चल रही है, इन सभी में शनि ग्रह का बहुत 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 योगदान है। जब कोई व्यक्ति अपने जीवन काल में जब बहुत सारी परेशानियों से वो घिरा होता है, चाहे वो संतान से हो, बच्चों से हो, कोई भी परेशानी, जिस परेशानी से उससे हल नहीं मिल रहा हो, उस परेशानी में वो उलझता ही जा रहा है, चाहे वो आर्थिक रूप से तंगी झेल रहा हो, कोई लीगली तकलीफ़ें झेल रहा हो, या यूँ कहें कि एक विवादित स्थितियाँ लाइफ में है कि जिन परेशानियों से वो चाह कर भी बाहर नहीं निकल पा रहा है। ऐसी स्थिति में किसी भी जातक की कुंडली में शनि का बहुत बड़ा योगदान है और शनि की जो भूमिका है बहुत बड़ी होती है। तो आपको अपनी कुंडली के बारे में नहीं पता हो, पता हो, उस सभी चीज़ों से भूल कर इन तरीकों को अपना लेना चाहिए। अगर आप इन्हें अपनाएंगे तो आने वाले दो तीन महीनों में आप बहुत सारी चीज़ों में बहुत सकारात्मक फ़ायदा उठा सकते हैं, क्योंकि इस पृथ्वी पर हर एक ग्रह का मूवमेंट का प्रभाव हमारे जीवन पे होता है। और अगर हमारी निजी कुंडली में शनि सही अप एंड डाउन या चीज़ें नेगेटिव है तो उसके प्रभाव बहुत नेगेटिव होते हैं, क्योंकि शनि न्याय के देवता है और न्याय जो होता है वो निष्पक्ष होता है। ये इंसानों का न्याय नहीं है, ये ईश्वर का न्याय है और ये ग्रहों का न्याय है। तो मूल जो बात है, हमेशा जो चीज़ें मैं आप आज आपके साथ साझा कर रहा हूँ, इन्हें आपको फॉलो करना ही है। आप इन्हें फॉलो करोगे तो आपकी लाइफ में तीन महीनों में बहुत सडन चेंज आएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम लिखें। अगर आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात करें, उसका फीस शुल्क लागू है। सबसे पहली बात, झूठ बोलना बंद कर दे। शनि सबसे ज़्यादा तकलीफ में शुरू होती है जो झूठ बोलता है, खुद से भी झूठ बोलना और दूसरों से भी झूठ बोलना। तो इस आदत को तुरंत बदल लें। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप झूठ बोलते हैं, बस मैं ये कह रहा हूँ कि इस तरह की जो आदत है उसे बदलना होगा। दूसरा है कि हमें हनुमान जी की सेवा और उपासना करना होगी। इस युग में, इस कलयुग में एक ही देवता है जो जागृत हैं और वो जीवित हैं, वो हैं भगवान हनुमान जी महाराज। और हनुमान जी महाराज प्रसन्न होते राम नाम के जप से, हनुमान चालीसा से, बजरंग बाण से, रामायण के वाचन से, पढ़ने से। इससे भगवान हनुमान जी बहुत प्रसन्न होते हैं और जहाँ हनुमान जी प्रसन्न होते हैं तो बहुत सी रिलीफ आपकी लाइफ में आपको देखने को मिलेगी। तीसरा है आपका गुरु मंत्र नहीं है तो ओम नमः शिवाय का जाप करें, इसे आप फॉलो करें और बिना किसी भी परेशान हुए बस सिर्फ फॉलो करें। ओम नमः शिवाय।